नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे एक नए विडियो में मैं आपका दोश सबंदास आज मैं इस चेन को बना कर दिखाऊंगा और सिखाऊंगा ये चेन 18 इंच का है और वेट है 14 ग्राम 600 मिलिक ग्राम है 18 इंच इंड करने के लिए 117 इंच तार टानना पड़ेगा और 13 ग्राम गॉल्ड लेना होगा और 4 तार एक करके जो सलाय होता है वो लेना होगा इस तरह अगर गॉल्ड का नए ने डीजेन सीखना है तो चलेन को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर आल कर देना ताकि मेरे हर वीडियो आपके पास पहले चला जाए सलाई में पूरे तार को जराना परेगा केस तरह फ्रेंज जिसने भी सस्क्राइब किया उसे दिल से धन्यवाद है और जिसने सस्क्राइब अभी तक नहीं किया वो जल्दी से सस्क्राइब कर ले ताकि ऐसे डिजैन में लाते रहता हूँ ने ने डिजैन सिखाता हूँ सबको तो सस्क्राइब अगर नहीं किया तो सस्क्राइब कर लेना और लाइक अगर नहीं किया तो फड़ा फड़ा लाइक कर देना कर दो कर दो कर दो कर दो कि रिंग काटे कर तीन भाग करना होगा चेरा ग्राग्राम गोल को तीन भाग करके दो भाग गातना परेगा और एक भाग बाद में गातना परेगा और ये दो भाग गात रहा हूं देखे कैसे यो को पूरा पूरा देखना नहीं तो समझ में नहीं आएगा चेन को गातने के बाद इस काट में बाद ना परेगा बात कर सोल्डरिंग करना होगा बात कर सकते हैं तो समझ में आएगा आएगा चेन के सारे मूँ को एक साइड में करना होगा ताकि सुल्डरिंग करने आसा नहीं हो अच्छे तरह देख लीजे इस तरह सुल्डरिंग करना होगा सुल्डरिंग करने के बाद वो एक भाग रिंग यहां पर गातना होगा एक एक करके देखिये कैसे गात रहा हूँ अच्छे नहीं होगा करने एक वाट से टीक करना होगा एक उर्ड़ होगा एक वो एक सारी पहां यह होगा अच्छें करना होगा परतौन झाल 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 गातने के बाद सारे मौ को सामने लाना होगा चिम्टे से उसके बाद सोल्डेरिंग करना होगा और ये हैनबैस है और इसे चेंड कैसे हो रहा है देखिए झाल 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 अब इसे जोल में देना होगा ये देखिए ये चेंड का जोल है इस तरह इसमें देकर पीटना होगा और उसके बाद खिचना होगा और वेट के हिसाब से आप इस गुट करना होगा झाल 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 में चाल ये देखिए चेन तयार हो गया थैंक्स पर वाचिंग हसते रहिए मुस्कुराते रहिए आपका दिन सोबो थैंक्यू